कहते हैं कि धन 13 के दिन सोना चांदी खरीदना बेहर चुक होता है तो हम गुरूजी से जानते हैं कि धन 13 के दिन सोने चांदी में क्या-क्या खरीदा जाना चाहिए बिल्कुल मैं सभी हमारे दैनिक जागरंड से जुड़े हुए सभी शोताओं से कहना चाहता हूँ देखिए आज के दिन सोने से रिलेटिड आप कुछ भी खरी दिये अपने सामर्थ के अनुसार खरी दिये अपनी पॉकिट को देखते हुए खरी दिये पर कुछ भी लाईए चोटा ही मात्रा में लेकर के आईए चाहे कौईन लेकर के आईए और उसको लाकर के मा लक्ष्मी के श्री चरणों में रखिए गनेश जी के चरणों में रखिए कुवेर जी के चरणों में लाकर के रखिए आपका सामर्थ नहीं है तो आप चांदी का लिया ये कुछ भी चाहे कड़ा लेकर के आजाओ चाहे कुछ भी मत लेकर के आजाओ चाहे कुछ भी मत लेकर के आजाओ जो इस पर गणिजी की प्रतीमा बन रही हो मा लक्ष्मी की प्रतीमा बन रही हो आप वोई लेकर के आजे और उनके चित्र के सामने आकर के रख दीजिए शुब साइन होते हैं इसलिए कहा जाता है कि 13 का दिन सबसे शुब दिन होता है पर्व की शुरुआत होती है इसलिए आपको कुछ ना कुछ जरूर आज लेकर के आना चाहिए मादरा में छोटा ही क्यों ना